नमस्कार, ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही मज़ेदार सी सब्ज़ी। अभी देखिए, सर्दियों में आप कभी भी मार्केट जाएंगे ना, सब्जी मार्केट, तो आपको ये शेपू, ये कांटे वाला जो है ना शेपू, आपको ये काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेगा। तो ये आज मैं बनाने जा रही हूँ shepu moong dal। बढ़िया सी, इतनी टेस्टी लगती है ना, हेल्दी तो है ही, पर खाने में भी बहुत मज़ेदार लगती है। shepu moong dal की सब्जी बनाते हैं। सबसे पहले उसके लिए देखिए यहाँ पर ना मैंने ये पीली वाली मूंग दाल, ये एक कप जितनी है, एक से दो कप जितनी, इसे मैंने पंद्रह से बीस मिनट के लिए भिगो के रख दिया था। और ये पाँच सौ ग्राम जितना शेपू को मैंने अच्छे से साफ़ कर लिया और वॉश भी कर लिया पानी की मदद से। अब कढ़ाई में हम डाल देंगे एक बड़ा चम्मच तेल। जैसे ही गर्म हो जाए ना तो छः से सात लहसुन के कलियों को बारीक काट कर डाल दिया है, चुटकी भर हींग, तीन से चार हरी मिर्ची बारीक कटी है। इन सभी को हमें थोड़ा सा भून लेना है, एक मिनट तकरीबन इसे भून लीजिए। उसके बाद इसके अंदर ये मूंग दाल आपको डाल देनी है और अच्छे से मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद इसे ढककर धीमी आंच पर तकरीबन चार से पाँच मिनट के लिए पकाना है और इन चार से पाँच मिनट के बीच-बीच में आपको इसे मिक्स भी करते रहना है। तो यहाँ पर तकरीबन चार से पाँच मिनट हो गए और आप देख सकते हैं मूंग दाल है ना हल्की सी क्रिस्पी हो गई है। देखिए इस तरह से हो जाएगी। तो यहाँ पर इस तरह से हो जाए तो अब इसके अंदर हम ये डाल देंगे शेपू। इसे काफ़ी लोग ना गुजराती में सवा भी कहते हैं। ये मार्केट में सर्दियों में काफ़ी ज़्यादा मिलता है। और इसे शेपू को डालने के बाद इसे ढककर धीमी आंच पर फिर से आपको तीन से चार मिनट तक पकाना है। जैसे ही तीन से चार मिनट हो जाए ना तो इसे अच्छे से इस तरह से मिक्स कर लीजिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं और ये हमारे शरीर के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है, बहुत अच्छा होता है, तो ट्राई कीजिएगा। अच्छे से मिक्स करने के बाद स्वाद के अनुसार नमक, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, बस इतने ही मसाले डलते हैं और फिर भी ये मसाले आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। तो अच्छे से मिक्स कीजिए और इसे पकाना है। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं मसालों को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया। अब इसे ढककर धीमी आंच पर पाँच से छः मिनट के लिए पकाएंगे, बिल्कुल धीमी आंच पर, नहीं तो ये जल सकता है। तकरीबन पाँच से छः मिनट हो गए हैं और ये बढ़िया सी shepu moong dal की सब्जी बनकर तैयार है, जो रोटी पराठे के साथ बहुत टेस्टी लगती है। बनाने में भी सिंपल है, तेल भी कम है, मसाले भी कम है। ट्राई कीजिए सर्दियों में और जाते-जाते मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching.